गुड मॉर्निंग। आज है 28 जुलाई और बहुत ही नज़दीक आ गई है एग्ज़ाम की डेट। आप सबकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है? आशा करती हूँ कि आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। अभी 11 बज रहे हैं, मैं फ्री हो गई हूँ, पूजा पाठ घर के सारे काम कर ली हूँ और अब फ्री होकर के अपनी स्टडी करूँगी। ये टाइमिंग अच्छी होती है, अभी शांति सा माहौल होता है और घर में भी कोई नहीं होते हैं, तो ये हाउसवाइफ़ के लिए भी बहुत अच्छा समय है। तो काम को फटाफट करने के बाद मैं अभी सेकंड स्लॉट की स्टडी करने के लिए बैठ गई हूँ और ये मॉर्निंग की फ़र्स्ट स्लॉट स्टडी करने के बाद का ये सेकंड स्लॉट स्टडी है। तो मैं अभी यहाँ पे सेट सॉल्व कर रही हूँ, मैंने जो पढ़ा है उसके सेट, और अभी मैं ज़्यादातर टाइम सेट बनाने में ही देती हूँ। इससे क्या होता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस भी पता चल जाते हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड एक दूसरे और क्वेश्चंस के भी ये पता चल जाते हैं, आंसर पता चल जाते हैं, उनकी रीज़न्स क्यों ऐसा हो रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सेट बनाने से आपके सॉल्व होती हैं। तो मैं अभी सेट पे अपना कंसंट्रेट कर रही हूँ और ये वीडियो बहुत ही ख़ास है जो कि आप लोगों के लिए मैंने बनाया है। तो आप सभी की क्वेश्चन थी उसी पे मैं ये बनाई हूँ और कोशिश कर रही हूँ कि आप सभी की जो क्वेश्चन है वो मैं आपको क्लियर कर सकूँ। हालांकि मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया है cut off पे, तो आप उसे देख सकते हैं। मैं आई बटन पे या एंड स्क्रीन पे उस वीडियो को डाल दूँगी। तो आप सभी ना बार बार ये पूछ रहे हैं कि merit list कैसे बनेगी। तो merit list ना भाई तो एक ही सब्जेक्ट से बनेगी। फर्स्ट पेपर जो है वो सबके लिए क्वालिफाइंग पेपर है, सिर्फ उसमें 33% लाना है। अगर आपका उसमें 33% आ जाता है तो आप सेकंड पेपर आपकी चेक होगी। वो सिर्फ एक क्वालिफाइंग है कि हाँ आप क्वालिफाई कर रहे हैं। उसके बाद ये सेकंड पेपर है और सेकंड पेपर में आपका जो अपना सब्जेक्ट है उस पे जितनी भी आपकी marks होगी उस बेसिस पे आपको वो मेरिट बनाएंगे। ये 300 marks की है, 150 क्वेश्चंस है। तो इस तरह से अब आपको देखना है कि पिछले ईयर अपनी अपनी सब्जेक्ट की देखनी है कि पिछले ईयर कितने marks कटअप गए हैं। जैसा मेरा जो सब्जेक्ट है उस पर बताते हैं, तो मेरा जो सब्जेक्ट है उस पर ना पिछले बार 223 marks आए हैं। ये cut off है। इसका मतलब है कि 150 में से 110 क्वेश्चन अगर आप करेक्ट करते हैं तो इतना आपका आएगा। इसी तरह से मैं टारगेट लेके चलती हूँ कि मुझे अपने जितने जो भी अभी मैं सेट बना रही हूँ और जो एग्ज़ाम दूँगी मैं फाइ फाइनली जो एग्ज़ाम डेट पे, तो उस पर मेरा यही टारगेट है कि मैं 110 क्वेश्चन से प्लस उसको करेक्ट कर सकूँ। तो ये है मेरी आप सभी की जो जो सब्जेक्ट है उस पर आप पुराने वाले रिकॉर्ड को देखिए कि कितनी cut off जा रही है और उस cut off के अनुसार अपने टारगेट को बनाइए कि कितना आपके क्वेश्चन करेक्ट होने चाहिए और कितनी marks की होनी चाहिए। तो इस तरह से मेरिट बनाई जाएगी। हाँ, आप कहते हैं ना कि दो, दोनों पेपर को मिला के मेरिट बनाने को कि उससे बनेगा, तो हो सकता है ऐसा होएगा, लेकिन ये सबके साथ नहीं होगा। उन लोगों के साथ होगा जिनका डेट ऑफ बर्थ सेम होगा, जिनके marks सेम होंगे। तब जब दो कैंडिडेट के सब कुछ सेम होंगे, marks सेम होंगे, डेट ऑफ बर्थ सेम होंगे, तो उनकी कैसे selection होगी? तो उस बेसिस पे लास्ट में इसकी marks को देखा जाएगा कि इसमें किसका कितना marks है, तब जा कर के उनकी selection होगी। तो ये तो रही कि जब आप जॉब मिलने वाली है तब की बात है, लेकिन जो मेरिट और cut off जो रेडी होगा वो सिर्फ और सिर्फ आपके सेकंड पेपर को लेके होगा। फर्स्ट पेपर का यहाँ पे कोई नहीं है, कुछ भी बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ वो क्वालिफाइंग पेपर है। तो आप इस बातों पे ध्यान मत दीजिए और इतना टाइम इस बातों पे मत कीजिए, बस अपनी cut off को ध्यान रखिए और अपने टारगेट को बनाए रखिए और उस हिसाब से अपनी तैयारी को जम के कीजिए। टाइम बहुत ही कम है और बहुत जल्दी अब, अ, डाउनलोड होने का ऑप्शन भी आ जाएगा Admit card. और मैंने बना लिया है अपना सेट और मैं इसे अब चेक करूँगी कि कितना आता है, कौन-कौन सी क्वेश्चन गलत होती है और अपनी इसमें उसकी करेक्शन करूँगी। तो ये थी आज की वीडियो, आशा करती हूँ कि आपकी सारी सॉल्व हो गई होगी।